स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन चैप्टर पॉलिनोमियल से है। क्वेश्चन है find the value of k if x minus one is a factor of p x. P x एक पॉलिनोमियल है इन ईच केस। तो हमारे पास ये चार केसेस हैं और इन चारों केसेस के लिए x माइनस वन इसका एक फैक्टर है। तो फैक्टर थ्योरम के अकॉर्डिंग अगर हम ये x plus x minus one इसका एक फैक्टर है तो हमें k की वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि पहले हम इसकी ज़ीरो फाइंड करेंगे। तो इसकी ज़ीरो हो जाएगी x minus one equal to zero. हम इसको ज़ीरो के इक्वल रखेंगे तो यहाँ से x की वैल्यू जो आएगी वो आएगी हमारे पास वन। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम x इक्वल्स टू वन इन चारों पॉलिनोमियल में x की जगह सब्स्टिट्यूट करते हैं तो वो पॉलिनोमियल इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। जैसे फर्स्ट केस है कि हमारे पास जो px है इसमें हम वन पुट करते हैं तो इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। वन का मतलब x की जगह अगर हम वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो इसमें जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो आएगा। तो वही फैक्टर होता है। फैक्टर क्या है कि जब हम किसी भी पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे x प्लस वन के साथ तो रिमाइंडर ज़ीरो आएगा। तो इस कंडीशन से बनता है ये कि x of one, p of one, p of one का मतलब हो गया x की जगह वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए। अब हम यहाँ पे चलते हैं, इसमें पहले इसमें आ गया पॉलिनोमियल में वन का स्क्वायर, जहाँ जहाँ x होगा वहाँ वन पुट करेंगे, then one plus k equal to zero. अब ये ज़ीरो साथ में चलेगा क्योंकि हम ये कह चुके हैं कि वन इसका एक फैक्टर है। तो फैक्टर से क्या होगा कि x का वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो इक्वल टू ज़ीरो आएगा, तभी हम ये k की वैल्यू फाइंड कर पाएंगे। तो वन का स्क्वायर वन होता है plus one plus k equal to zero, तो k हमारे पास आ गया two plus k equal to zero, तो k हमारे पास आ गया माइनस टू। तो ये k की वैल्यू है फर्स्ट केस के लिए। अब सेकंड केस को हम यहाँ पे कर लेते हैं। सेम इसमें भी कंडीशन आएगी क्योंकि x माइनस वन जो वो हर इन चारों का फैक्टर है, तो सेकंड में भी कंडीशन आएगी कि p ऑफ वन जो है वो इक्वल टू ज़ीरो होगा। ज़ीरो का मतलब है कि जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास जो पॉलिनोमियल है वह two into x square, x square means one का square plus k into x means k into one plus root two equal to zero. तो इसको सॉल्व करना है तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, two into one two plus k into one k हो गया plus root two equal to zero. तो k की वैल्यू हमारे पास आ गई minus two minus root two, ये दोनों दूसरी तरफ चले जाएंगे तो यहाँ से आप माइनस कॉमन ले सकते हो तो टू प्लस रूट टू, ये k की वैल्यू है, ये हमारे पास k की वैल्यू आ गई। थर्ड केस के लिए अगर आप देखें तो मैं थर्ड यहाँ लिख देता हूँ, क्वेश्चन भी लिख देता हूँ कि p of x equals to k x square minus root two x plus one. तो इसमें भी कहा गया है कि वन इसका जीरो फैक्टर है तो इसकी zero p of one equal to zero हो जाएगा।
इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें, k into one square minus two in root two into one plus one equal to zero. One का स्क्वायर वन होता है तो के इंटू वन के हो गया, minus root two plus one equal to zero. ये दोनों टर्म दूसरी तरफ चले जाएंगे तो हो जाएगा अंडर टू माइनस वन, ये के की वैल्यू है। इसी तरह जो फोर्थ पार्ट है इसका कि p of x equals to k x square minus three x plus k, तो पी ऑफ वन इसमें भी ज़ीरो होगा क्योंकि ये भी इसका फैक्टर है। तो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें यहाँ पे के इंटू वन का square minus three into one plus k equal to zero. One का स्क्वायर वन होता है, वन इंटू के के आ जाएगा, minus three plus k equal to zero, k plus k two k हो जाएगा, two k minus three equal to zero. तो यहाँ से आएगा कि टू के इक्वल्स टू थ्री और के की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू। तो ये थे इसके फोर पार्ट जिसमें हमने के की वैल्यू फाइंड की। कंडीशन बस यही है कि हमें ये कंडीशन लगानी है हर किसी में कि पॉलिनोमियल उस ज़ीरो के लिए रिमाइंडर ज़ीरो आएगा। तो ये आंसर्स थे इसके। Thank you.